ऐसा कोई सगा नहीं जिसे चीन ने ठगा नहीं। चीन की चालबाजी से कोई बच नहीं सकता। वो मौका परस्त है, वो मतलबी है। ये कोई पहली बार नहीं हुआ। पीठ पीछे छुरा मारने में चीन माहिर है। चीन किसी का दोस्त नहीं है। वो पहले भारत को धोखा देता रहा, तो अब उसने अपने सबसे भरोसेमंद दोस्त रूस को भी धोखा दे दिया। ऐसे चीन ने पुतिन की पीठ में छुरा मारा। जिस हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी की बदौलत रूस के राष्ट्रपति पुतिन अपनी बादशाहत मानते थे, चाल चाल चीन ने उसी टेक्नोलॉजी को चुरा लिया। ड्रैगन ने शातिर तरीके से भेदिया घुसकर अब वो तकनीक चुरा ली है। जब हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी के प्लान के चोरी की खबर सामने आई तो समझो हड़कंप मच गया। आरोपी को खोजा गया और मॉस्को की एक अदालत ने पुतिन की हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी पर काम करने वाले इस एक्सपर्ट को देशद्रोह के आरोप में 15 साल की सजा सुना दी है। रिपोर्ट के मुताबिक रूसी साइंटिस्ट alexandr shiplyuk सालों से पुतिन के खास प्रोजेक्ट हाइपरसोनिक लड़ाकू विमानों पर काम कर रहे थे और इसी बीच चीन के जासूसों ने उनसे संपर्क किया और वो टेक्नोलॉजी देने का सौदा कर लिया। रिपोर्ट में बताया गया है कि शिपलुक ने 2017 में हुई एक साइंटिफिक कॉन्फ्रेंस के दौरान चीन को हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का क्लासिफाइड डेटा बेच दिया। सत्तावन साल के शिपलुक साइबेरिया में थ्योरेटिकल एंड अप्लाइड मैकेनिक्स संस्थान के चीफ थे। इनको पिछले साल 2023 में गिरफ्तार किया गया था। इस पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल हुई। छानबीन में पता चला कि इन्होंने हाइपरसोनिक फाइटर प्लेन की टेक्नोलॉजी चीन के साथ शेयर की थी। इतना ही नहीं, ये ऑनलाइन उनके लिए हमेशा मौजूद रहते थे। जब भी उन्हें जानकारी चाहिए होती थी ये उपलब्ध कराते थे। अब इतना बड़ा खुलासा होने के रूस में होने के बाद रूस में हड़कंप मचा हुआ है। रूस को हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी पर बहुत घमंड था, इसे दुनिया की सबसे खतरनाक टेक्नोलॉजी माना जाता है। लेकिन अब जब यह पता चला है कि चीन ने रूसी टेक्नोलॉजी में सेंधमारी कर दी है तो रूस बौखला गया है। और ऐसा नहीं है कि शिपलुक चीन के इस खुफिया मिशन पर अकेले थे, उनके साथ कई ऐसे साथी जुड़े थे जो सीधे china के संपर्क में थे। शिपलुक के साथ काम कर रही एक अन्य साइंटिस्ट अनातोली मास्लोव भी इस काम में उनकी मददगार थी। उसे भी मई में देशद्रोह के आरोप में 14 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी। इनके अलावा सेंट पीटर्सबर्ग स्थित शोध संस्थान के प्रमुख अलेक्जेंडर और अप्रैल में सात तारीख को सजा, सात साल की सजा सुनाई। हालांकि शिपलुक अपने ऊपर लगे सभी आरोपों को खारिज कर, खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा है कि चीनी एक्सपर्ट्स को जो भी जानकारी उन्होंने मुहैया कराई वो सारी ऑनलाइन उपलब्ध है, कोई भी उसे ट्रेस कर सकता है। अब शिपलुक का दावा जो भी हो, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि चीन ने रूस के पीठ पीठ में छुरा मारा है। चीन किसी का सगा नहीं, उसे जब मौका मिलता है वो दोस्ती का हाथ बढ़ाकर दगा दे देता है। भारत के साथ भी चीन ने यही किया था। भारतीय चीनी भाई भाई का नारा लगाकर अरुणाचल और तिब्बत पर कब्जा करना चाहता था। चीन की इसी शातिर चाल की वजह से भारत को उन्नीस सौ बासठ का युद्ध झेलना पड़ा। अभी भी चीन लगातार अपनी चालबाजियां करता रहा है, लेकिन इस बार जब चीन ने रूस के साथ धोखा किया है तो पुतिन को होश आ गया होगा, क्योंकि पुतिन हर मंच पर चीन के साथ नजर आते थे। अब चीन के साथ दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाने के लिए रूस को सौ बार सोचना होगा।